न घंटों खड़े रहकर दूध को उबालने का टेंशन और ना ही बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत। बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट ये rabdi बनकर तैयार होगी और वो भी केवल 10 मिनट में। तो मैं VARSHA BHAWSAR आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली rabdi की रेसिपी जो बहुत ही दानेदार और बहुत ही स्वादिष्ट है। इसे बनाने के लिए ना हम इसमें आटा डालेंगे और ना ही ब्रेड। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। तो गैस चालू करके गैस पे मैंने पैन रखा है, इसके अंदर मैंने डाला है आधा लीटर दूध। तो गैस का फ्लेम हाई कर देते हैं और फटाफट से दूध में एक बॉईल ले लेते हैं। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि जो दूध है नीचे तले में चिपके नहीं। तो कुछ ही देर में आप देखेंगे दूध में यहाँ पर बॉईल आना शुरू हो चुका है। तो ये जो दूध था मेरे पहले से ही गर्म था, इसलिए इसमें बॉईल आने में ज़्यादा समय नहीं लगा है। और अब हम इसे लगभग एक से दो मिनट के लिए फिर से पका लेंगे। दूध को हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और दो मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे और बीच बीच में हम इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। तो इस पूरी rabdi को बनने के लिए लगभग दस मिनट का ही समय लगेगा और दस मिनट में बहुत ही गाढ़ी, बहुत ही स्वादिष्ट rabdi बनकर तैयार हो जाएगी। तो अभी मैं यहाँ पर डाल देती हूँ कुछ केसर के धागे ताकि इस rabdi में अच्छा सा कलर आ जाए। आप डालना चाहे तो डालें, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो मिक्स कर देते हैं। इस rabdi को बनाने के लिए आप कोई सा भी दूध का यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके घर में आता हो। पैकेट वाला ले सकते हैं या फिर डेली जो आपके घर में दूध आता है उसी का यूज़ कर सकते हैं। मैंने तो यहाँ पर भैंस का दूध लिया है क्योंकि डेली मेरे घर में यही दूध आता है। तो इसके साइड में जो मलाई चिपक जाती है इसे इस तरह से खुरचते हुए इसमें मिक्स कर देंगे। इससे जो है rabdi का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है। मैंने इसे दो मिनट के लिए पका लिया है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं चीनी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच चीनी का यूज़ किया है और चीनी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो चीनी डालने के बाद हम यहाँ पर एक बड़ा सा बॉईल फिर से ले लेंगे ताकि जो चीनी है वो भी अच्छे से पक जाए। तो इस तरह से चलाते हुए ही आप पकाएं। तो इसी तरह मैंने आपके साथ आटे वाली rabdi की भी रेसिपी शेयर की है, वो भी बहुत ही फटाफट बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो वो भी आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई, तो इसे भी आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो यहाँ पर देखिए दूध में फिर से बॉईल आ चुका है। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ आधा कप दूध का छेना। ये फटे हुए दूध का छेना है, मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। तो मेरे पास एक लीटर दूध था जो फट चुका था, उसी का यूज़ कर रही हूँ मैं। अगर आपके पास फटा हुआ दूध नहीं है तो दूध में आप नींबू डाल के और उसे फाड़ लीजिए, फिर अच्छे से वॉश कीजिए, उसका भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इस तरह से जब हम छेना डाल के rabdi बनाते हैं तो rabdi बहुत ही दानेदार बनती है और साथ ही हमें बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा करने की ज़रूरत नहीं होती है। पाँच से दस मिनट में ही यह rabdi बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से इसे प्रेस करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ ताकि इसमें जितने भी बड़े लम्स हों वो ख़त्म हो जाएं। और अब हम इसे लगभग एक से दो मिनट के लिए फिर से पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं। तो ये हमारे फटे हुए दूध का भी बहुत ही अच्छा उपयोग है, आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिए।
तो अब मैंने यहाँ पर दूध में एक अच्छा सा बड़ा सा बॉईल ले लिया है और अब हम इसमें डाल देते हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स, जैसे मैं यहाँ पर बादाम डाल रही हूँ, काजू डाल रही हूँ और थोड़े से मैं यहाँ पर कूटे हुए मखाने डाल रही हूँ। तो टोटली आपके ऊपर है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो इन्हें हटा भी सकते हैं। इसी के साथ थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देते हैं और इन सभी चीज़ों को फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान इस rabdi को बनाना। तो बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती और ना ही हमें घंटों खड़े रह के दूध उबालने की ज़रूरत होती है। इंस्टेंट ये rabdi बनकर तैयार हो जाती है। तो अब आप देख सकते हैं कितनी स्वादिष्ट rabdi लग रही है, बहुत ही दानेदार rabdi है। कुछ देर हम इसे ठंडा होने देते हैं, इसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो अब मैं यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो नीचे लाल बटन दिख रहा है इसे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप मेरी सभी रेसिपीज़ फेसबुक पेज पे देखते हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।